नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने ही चैनल gk madhika पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में विद्युत यानी इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर देखेंगे। दोस्तों सबसे पहले इस चैप्टर का फार्मूला देखेंगे और दोस्तों इसके बाद numerical question देखेंगे। इससे दोस्तों आपको यही फ़ायदा होगा कि इस, इस चैप्टर का सारी फार्मूला रिवीजन हो जाएगा और आपको आइडिया मिल जाएगा कि एग्जाम में इस चैप्टर से किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि आने वाले ग्रुप डी एग्जाम के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत, विद्युत से पहला फार्मूला है V is equal to I R. V is equal to I R, जहाँ V क्या है दोस्तों विभवांतर यानी वोल्टेज है, आई धारा यानी करेंट है, आर प्रतिरोध यानी रेसिस्टेंट है। P is equal to V I, P is equal to V I, P क्या है दोस्तों पावर यानी शक्ति है। P is equal to V square बटा R, P is equal to I square बटा आर, आर बराबर rho L by A. Rho क्या है दोस्तों तो रेस्टिविटी, रो रेस्टिविटी है, एल जो है तार की लंबाई यानी लेंथ है और ए जो है एरिया है, तार की जो कटा हुआ रहता है दोस्तों यहाँ पर इसका एरिया है। ठीक है, आगे देखते हैं। कार्य बराबर होता है भी गुने क्यू, कार्य बराबर यानी वर्क बराबर होता है भी गुने क्यू। आवेश, आवेश यानी क्यू से डिनोट करते हैं, आवेश बराबर Q is equal to I T. I T, T क्या है दोस्तों समय है। ठीक है, उसमें प्रभाव एच बराबर होता है I square R T, I square R T. ठीक है, आगे देखते हैं। यदि प्रतिरोध श्रेणी क्रम में हो, यदि प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़ा गया हो यानी सीरीज, सीरीज में जोड़ा गया हो, यदि रेसिस्टेंस सीरीज में जोड़ा गया हो तो आर बराबर R one plus R two plus R three plus dot dot dot. जितना भी प्रतिरोध रेसिस्टेंट, जितना भी रेसिस्टेंट यदि जोड़ा गया हो उतना तक हम लेंगे। ठीक है, प्रतिरोध यानी समांतर क्रम में यानी पैरेलल में जोड़ा गया हो तो वन बटा आर बराबर वन बटा आर वन प्लस वन बटा are two plus one बटा R three dot dot dot. ठीक है, आगे देखते हैं। कैपेसिटर यानी समांतर में जोड़ा गया हो यानी पैरेलल में जोड़ा गया हो, कैपेसिटर को यदि पैरेलल में जोड़ा गया हो तो सी बराबर C one plus C two plus C three plus dot dot dot. यदि कैपेसिटर श्रेणी क्रम यानी सीरीज में जोड़ा गया हो तो वन बटा सी प्लस वन बराबर वन बटा सी वन प्लस वन बटा सी टू प्लस वन बटा सी थ्री डॉट डॉट डॉट। यानी दोस्तों रेसिस्टेंट का उल्टा होता है, उसमें, उसमें यदि श्रेणी में जोड़ते थे तो इस फार्मूला को लगाते थे यानी सभी को जोड़ देते थे, लेकिन इसका उल्टा होता है तो ध्यान रखिएगा। ठीक है, आगे देखते हैं।
एक यूनिट, एक यूनिट बराबर एक किलोवाट आवर बराबर थ्री पॉइंट सिक्स गुने ten to power six joule. एक यूनिट बराबर एक यूनिट बराबर एक किलोवाट आवर बराबर थ्री पॉइंट सिक्स गुने ten to power six joule. तो याद रखिएगा। Number of unit, number of unit यानी यूनिट की संख्या निकालने के लिए बोलेगा तो अब दोस्तों उपकरण की संख्या, उपकरण की संख्या गुने शक्ति यानी जितना पावर है उसको गुना करेंगे, घंटा यानी आवर गुने दिन डे बटा एक हज़ार से भागा देंगे, ठीक है। यानी नंबर ऑफ यूनिट निकालना है तो उपकरण की संख्या गुने शक्ति गुने घंटा गुने दिन बटा एक हज़ार करेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों। अब दोस्तों क्वेश्चन देखते हैं, इससे आपको सारी फार्मूला यूज करने की तरीका मालूम हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, यदि धारा 10 एम्पियर और प्रतिरोध 50 ओम हो तो विभवांतर ज्ञात करें। धारा यानी करंट दिया गया है, आई का वैल्यू 10 एम्पियर दिया गया है और प्रतिरोध यानी रेसिस्टेंट आर का वैल्यू 50 ओम दिया गया है, 50 ओम दिया गया है, 50 ओम दिया गया है। तो विभवांतर निकालना है, विभवांतर निकालना है तो दोस्तों फार्मूला क्या बताएँ, V is equal to I R, V is equal to I R, V is equal to I R यानी V निकालना है, विभवांतर यानी वोल्टेज निकालना है। तो आई का वैल्यू कितना है, 10 है, आर का वैल्यू 50 है, गुना करेंगे कितना जगह, पचास दें के पाँच सौ, पाँच सौ वोल्ट, ठीक है। तो 500 वोल्ट ऑप्शन सी में दिया, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, अगर बल्ब फिलामेंट का प्रतिरोध 1200 ओम है तो 220 वोल्ट स्रोत से इलेक्ट्रिक बल्ब में से कितनी धारा प्रवाहित होगी, कितनी धारा प्रवाहित होगी, आई यानी करंट निकालना है, ठीक है, करंट निकालना है। दिया गया है 1200 ओम यानी रेसिस्टेंट दिया गया है 1200 और वोल्टेज दिया गया 220 वोल्ट। फार्मूला क्या बताएँ, V is equal to, V is equal to I R. V का वैल्यू मालूम है 220, आई का वैल्यू निकालना है, आर का वैल्यू 1200 दिया गया है। अब इसी को काटेंगे, जीरो से जीरो, ग्यारह दूनी बाईस, साठ दूनी एक सौ बीस, यानी आई बराबर कितना हो जाएगा, ग्यारह बटा साठ। अब इसी को पॉइंट में करेंगे दोस्तों तो zero point one eight ampere आएगा, ठीक है, यानी धारा zero point one eight ampere हो जाएगा। तो ऑप्शन डी में दिया, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है 110 वोल्टेज आउटपुट वाले जनरेटर को 1100 वाट की पावर वाली मोटर से जोड़ने पर प्राप्त होने वाली विद्युत धारा की गणना कीजिए। विद्युत धारा की गणना कीजिए। इस बार भी विद्युत धारा निकालना है। दिया गया है 1100 वाट यानी पावर दिया गया है 1100 वाट दिया गया है।
वोल्टेज दिया गया है एक सौ दस वोल्ट, एक सौ दस वोल्ट निकालना है धारा, धारा निकालना है यानी आई का वैल्यू निकालना है। तो पावर बराबर क्या बताएं formula, P is equal to V I, P is equal to V I, P का वैल्यू मालूम है ग्यारह सौ, वी का वैल्यू एक सौ दस मालूम है, गुने आई एक सौ दस से ग्यारह सौ काटेंगे दस बार में कट जाएगा, आई बराबर कितना आ जाएगा दस एम्पियर, दस एम्पियर ऑप्शन बी में दिया है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है एक, एक पॉइंट दो ओम के प्रतिरोध वाले पर, परिपथ पर 120 वोल्ट लगाया जाता है तो प्रतिरोध द्वारा खर्च शक्ति ज्ञात क्या होगा। शक्ति निकालना है, पावर निकालना है। दिया गया रेसिस्टेंट 1.2 ओम दिया गया है और वोल्टेज दिया है वन पॉइंट सॉरी एक सौ बीस वोल्ट, यानी रेसिस्टेंट आर का वैल्यू दिया गया है 1.2 ओम दिया गया है, 2 ओम, ओम से इसको इस तरह से डिनोट करते हैं ओम। और दोस्तों वोल्ट दिया गया है 120, वोल्टेज दिया गया 120 वोल्ट। ठीक है, पावर निकालना है, पावर निकालना है दोस्तों। पावर का फॉर्मूला बताए हैं, पावर वी स्क्वायर बटा आर, वी स्क्वायर बटा आर, वी स्क्वायर बटा आर. अब वैल्यू रखेंगे तो वी का वैल्यू 120 का स्क्वायर करेंगे तो 120 को दो बार गुना कर देंगे। ठीक है, अब आर कितना है 1.2, पॉइंट हटाएंगे यदि तो ऊपर 10 हो जाएगा, 12 से 12 कटेंगे तो 10 बार में 120 कट गया। अब इसको गुना करेंगे तो दोस्तों 12,000 आ जाएगा, 12,000 वाट। तो 12,000 वाट ऑप्शन सी में दिया है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है दो प्रतिरोध 10 ओम और अन्य 20 ओम श्रेणी श्रृंखला में 6 वोल्ट बैटरी से जुड़े हुए हैं तो सर्किट में विद्युत धारा क्या होगी। विद्युत धारा इस बार भी निकालना है, लेकिन दोस्तों यहाँ दिया गया 2 ओम दिया गया है, दो सॉरी दो प्रतिरोध यानी दो रेसिस्टेंट दिया गया है और श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है, श्रेणी क्रम में 6 वोल्ट बैटरी से जोड़ा गया है। ठीक है, तो श्रेणी क्रम में क्या बताएं कि आर बराबर होता है जितना प्रतिरोध है उतना जोड़ देंगे, R one plus R two. ठीक है, अब आर वन कितना है तो आर वन दस है और are to बीस है, तो are to बीस हो गया तो तीस ओम हो जाएगा, तीस ओम। ठीक है, तीस ओम हो जाएगा। अब दोस्तों दिया गया है कितने बैटरी से जोड़ा गया है तो छः वोल्ट से, यानी वी का वैल्यू मालूम है, वी का वैल्यू भी मालूम है छः वोल्ट। ठीक है, आई निकालना है, करंट निकालना है, तो करंट यानी फार्मूला की क्या होता है, V, V is equal to I R, I R, V का वैल्यू मालूम है छः, आई का वैल्यू निकालना है, आर का वैल्यू तीस आया। अब छः पच्चीस तीस काट देंगे, I is equal to कितना आ जाएगा, वन बटा फाइव आ जाएगा। इसी को पॉइंट में करेंगे तो जीरो पॉइंट टू एम्पियर आ जाएगा। Zero point two ampere option A में दिया है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है दोस्तों, नौ ओम यानी नौ ओम प्रतिरोध वाली तार को दुगना कर दिया जाता है तो तार के नए प्रतिरोध क्या होगा। यदि नाइन ओम यानी रेसिस्टेंस नौ ओम दिया गया है, नाइन ओम दिया गया है और उस तार को दुगना कर दिया जाए यानी तार को दुगना कर दिया जाए दोस्तों, तो यहाँ समझना है कि तार की लंबाई को दुगना नहीं किया जा रहा है, रेसिस्टेंट को सॉरी रेडियस को दुगना किया जा रहा है, यानी आर का वैल्यू दुगना हो जाएगा। ठीक है, नए प्रतिरोध निकालना है। फार्मूला क्या बताएं दोस्तों, R rho L by A, rho L by A. अब दोस्तों एल क्या है, लेंथ है, ए एरिया है। एरिया क्या बताया दोस्तों, ये तार है, यहाँ पर जो करता है तो सर्किल का होता है, तो सर्किल का एरिया लगाएंगे पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो इसको इस तरह से लिखते हैं, रो एल बटा पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं। ठीक है, अब कह रहा है दोस्तों कि यदि दोगुना कर दिया जाए यानी रेसिस्टेंट सॉरी रेडियस को दोगुना कर दिया जाए यानी तार के त्रिज्या को दोगुना कर दिया जाए तब प्रतिरोध, नया प्रतिरोध क्या होगा, यानी नए प्रतिरोध को आर डैश से डिनोट कर देंगे, यानी आर डैश लेंगे नई प्रतिरोध। ठीक है, और rho L by pi R, R का क्या कर रहा है, आर को दुगना कर दिया जा रहा है तो टू are का होल स्क्वायर लेंगे। इसी को सोल्व करेंगे, rho L by four pi R square हो जाएगा। अब दोस्तों rho L by rho L by pi R square किसका फार्मूला है, तो रेसिस्टेंट आर का फार्मूला है। तो आर डैश बराबर क्या हो जाएगा, आर बटा आर बटा चार, और आर का वैल्यू कितना दिया गया है तो नाइन ओम दिया गया है, तो नौ बटा चार करेंगे, इसको यदि भागा देंगे तो दो पॉइंट दो फाइव ओम आ जाएगा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, option C two point two five ohm हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब के एक फिलामेंट द्वारा 9 मिनट में 0.75 एम्पियर की धारा ली जाती है। धारा के माध्यम से प्रभावित होने वाले विद्युत आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। विद्युत आवेश की मात्रा निकालना है यानी विद्युत आवेश निकालना है। ठीक है, यानी इलेक्ट्रिक चार्ज। ठीक है, दिया गया है नाइन नौ मिनट यानी समय दिया गया है, टी का वैल्यू दिया गया है नौ मिनट दिया गया है, नौ मिनट दिया गया है। लेकिन दोस्तों मिनट में दिया रहेगा तो इसको हम सेकेंड में चेंज कर देंगे, तो सेकेंड में करेंगे तो नौ गुने साठ कर देंगे तो सेकेंड में हो जाएगा, साठ से गुना कर देंगे। ठीक है, अब दोस्तों एम्पियर zero point seven ampere धारा दिया गया है यानी करेंट दिया गया है zero point seven five ampere, zero point seven five ampere दिया गया है। फार्मूला आवेश का क्या बताया दोस्तों? आवेश का बताए थे Q is equal to I T, Q is equal to I T. I का वैल्यू क्या दिया गया है? तो आई का जीरो पॉइंट सेवन फाइव है और टी का वैल्यू कितना है? तो नौ गुने साठ, ठीक है। पॉइंट हटाएंगे तो जीरो दो शून्य नीचे हो जाएगा क्योंकि पॉइंट के बाद दो अंक है। अब काट देंगे तो पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ, पंद्रह चौके साठ, इसी को गुना करेंगे तो गुना करने पर दोस्तों चार सौ पाँच कूलम आ जाएगा। तो चार सौ पाँच कूलम ऑप्शन डी में दिया है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। दोस्तों क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रिक मोटर में किसी सोर्स से चार एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसका विभवांतर चालीस वोल्ट होता है। यदि विभवांतर बढ़कर एक सौ बीस वोल्ट हो जाता है तो विद्युत धारा कितनी होगी? विद्युत धारा निकालना है। क्या बोल रहा है दोस्तों कि एक इलेक्ट्रिक मोटर में किसी सोर्स से चार एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो उसका विभवांतर चालीस वोल्ट है। यदि विभवांतर बढ़कर एक सौ बीस वोल्ट हो जाता है तब विद्युत धारा क्या होगा, यानी विद्युत करंट यानी इलेक्ट्रिक करंट क्या होगा। ठीक है, तो दोस्तों फार्मूला क्या बताते हैं, V is equal to I R, यानी V directly proportional to I का होता है। ठीक है, अब वी वन मालूम है, सॉरी आई वन मालूम है, वी वन मालूम है, वी टू मालूम है, आई टू निकालना है। तो वी वन बटा वी टू बराबर आई वन बटा आई टू लिखेंगे। ठीक है, अब वैल्यू रख देंगे, वी वन कितना मालूम है, चालीस मालूम है, वी टू कितना है, एक सौ बीस मालूम है, आई वन कितना मालूम है तो चार एम्पियर मालूम है, आई टू निकालना है। अब इसको काट देंगे, चार तिया बारह, कट गया चालीस, एक सौ बीस तीन बार में कट जाएगा। ठीक है, अब गुना करेंगे चार गुने तीन तो आई टू बराबर कितना आ जाएगा, बारह एम्पियर, यानी बारह एम्पियर विद्युत धारा आ गया। ठीक है, तो ऑप्शन सी में दिया है, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, बारह वोल्ट का विभवांतर होने वाले दो बिंदुओं के बीच है, किया गया कार्य साठ जूल है, उन बिंदुओं के बीच बहने वाले विद्युत आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। विद्युत आवेश की मात्रा निकालना है यानी इलेक्ट्रिक चार्ज निकालना है। ठीक है, दिया गया है बारह वोल्ट विभवांतर यानी वोल्टेज दिया गया है बारह वोल्ट। ठीक है, दो बिंदुओं के बीच किया गया कार्य साठ जूल है यानी वर्क दिया गया है साठ जूल, वर्क दिया गया है साठ जूल। निकालना है क्यू का वैल्यू, क्यू का वैल्यू यानी विद्युत आवेश निकालना है। तो दोस्तों फार्मूला क्या होता है, वर्क बराबर होता है V गुने क्यू, V गुने क्यू। ठीक है, V का वर्क का वैल्यू मालूम है साठ, वर्क का वैल्यू साठ, V का वैल्यू कितना है बारह, क्यू का वैल्यू निकालना है तो बारह पच्चे साठ, पाँच बार में कट गया यानी क्यू बराबर क्या आ गया पाँच कुलम, पाँच कुलम ऑप्शन ए में दिया है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, 200 वाट के दो इलेक्ट्रिक बल्ब, दो इलेक्ट्रिक बल्ब का प्रयोग प्रतिदिन आठ घंटे के लिए किया जाता है। पाँच दिन में बल्ब द्वारा प्रयुक्त की जाने वाले ऊर्जा कितना यूनिट होगा, यानी यूनिट की संख्या निकालना है। तो आपको बताए हैं यूनिट की संख्या कैसे निकालेंगे, यूनिट की संख्या कैसे निकालेंगे, तो जितना भी उपकरण उपयोग किया जा रहा है उसको लिख देंगे। तो दो इलेक्ट्रिक बल्ब किया जा रहा है तो दो लिख देंगे। कितने वाट का है तो दो सौ वाट का है, ठीक है। कितने दिन प्रतिदिन कितने घंटा जलाया जा रहा है तो आठ घंटा। कितना दिन का निकालना है पाँच घंटा, पाँच दिन का, ठीक है। हज़ार से भाग दे देंगे, दो शून्य से दो शून्य कट गया, दो पचे दस, पाँच पाँच कट गया, कितना हो जाएगा आठ दूनी सोलह, सोलह यूनिट, ठीक है, सोलह यूनिट हो जाएगा। तो सोलह यूनिट दोस्तों ऑप्शन बी में दिया है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, एक परिवार ने एक महीने में 320 यूनिट ऊर्जा का उपभोग किया, यह ऊर्जा जूल में कितना होगा? एक परिवार एक महीने में 320 यूनिट ऊर्जा का उपभोग किया तो यह ऊर्जा जूल में क्या होगा, जूल में निकालना है। तो आपको बताएँ दोस्तों, एक यूनिट, एक यूनिट बराबर एक किलोवाट आवर बराबर थ्री पॉइंट सिक्स गुने ten to power six joule, तो एक यूनिट बराबर थ्री पॉइंट सिक्स गुने ten to power six joule हो जाएगा, ठीक है। आपको बताए हैं। अब निकालना है तीन सौ बीस यूनिट का, तो एक यूनिट बराबर इतना है तो तीन सौ बीस क्या करेंगे, गुना कर देंगे, तीन सौ बीस गुने थ्री पॉइंट सिक्स गुने ten to power six joule, ठीक है। अब इसी को गुना करेंगे दोस्तों, तो गुना करने पर ये पॉइंट हटाएंगे तो नीचे हो जाएगा दस, जीरो से जीरो कट गया, बत्तीस गुने छत्तीस करेंगे तो ग्यारह सौ बावन और गुने ten to power six joule हो जाएगा। तो ऑप्शन कौन सा दिया गया है, ऑप्शन ए में दिया है ग्यारह सौ बावन गुने ten to power six joule, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं और दोस्तों आखिरी सवाल है। क्वेश्चन है दोस्तों, दो ओम प्रतिरोध पर पाँच एम्पियर की धारा दो मिनट तक प्रवाहित करने पर आंतरिक ऊर्जा क्या होगा? आंतरिक ऊर्जा क्या होगा, क्या मालूम है दोस्तों? रेसिस्टेंट यानी आर का वैल्यू आपको मालूम है दो ओम, दो ओम आर का वैल्यू मालूम है, दो ओम मालूम है, ठीक है। आर का वैल्यू मालूम है दो ओम, धारा मालूम है यानी करंट मालूम है पाँच एम्पियर, पाँच एम्पियर, समय मालूम है दो मिनट, टी का वैल्यू मालूम है, टी का वैल्यू मालूम है दो मिनट। अब दो मिनट दोस्तों दिया गया है, उसको सेकेंड में चेंज कर देंगे तो दो गुने साठ हो जाएगा, सेकेंड में हो जाएगा, ठीक है, यानी एक सौ बीस सेकेंड हो जाएगा।
अब दोस्तों निकालना है आंतरिक ऊर्जा। फार्मूला बताए थे एच बराबर एच बराबर I square R T, I square I square R T. अब आई का वैल्यू कितना है, पाँच है, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस हो जाएगा। आर का वैल्यू कितना है, दो ओम है। टी का वैल्यू कितना है, एक सौ बीस, ठीक है। अब इसी को सोल्व करेंगे तो पच्चीस दूनी पचास, पचास और गुने बारह करेंगे तो छः पर तीन शून्य हो जाएगा, यानी छः हज़ार जूल हो जाएगा। इसी को लिखेंगे छः गुने ten to power three joule, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। तो ऑप्शन कौन सा दिया गया, ऑप्शन बी में दिया गया है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि आगे भी इसी तरह का चैप्टर वाइज चैप्टर आपको फार्मूला के साथ numerical question का रिवीजन कराते रहेंगे। जय हिंद।